नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, कई बार हम कुछ ऐसा एक्ट करते हैं जिसका एक सिंबॉलिक मीनिंग होता है और इस तरीके के एक्ट करने से आपके साथ बहुत सारे लीगल कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं। इसी तरीके का मामला एक अभी मुंबई में आया है जिसमें एक व्यक्ति किसी महिला को Middle Finger शो किया, जिसके बाद वो महिला कोर्ट में चली गई और कोर्ट ने यह पाया कि showing middle finger to any women amounts to outraging her modesty, और इस वजह से उस व्यक्ति को पनिश भी किया गया। कोर्ट में वो व्यक्ति ये दलील दिया कि मैंने ना तो इसे कुछ कहा है, ना तो इसे गाली दिया, ना तो कोई बात हुई, ना तो आर्गुमेंट्स हुए, फिर भी हमें क्यों पनिश किया जा रहा है। तो फिर ये बात समझ में आई कि कोई भी एक्ट आप ऐसा करते हैं जिसका एक पार्टिकुलर सिंबॉलिक मीनिंग होता है तो उसके कारण भी आपको पनिश किया जा सकता है और आईपीसी के साथ साथ अन्य एक्ट्स की कई धाराएं आप पे लगाई जा सकती है। इस वीडियो के माध्यम से मैं उन तमाम नौजवानों को ये संदेश देना चाहता हूं कि इस तरीके का सिंबॉलिक एक्ट जिसका एक पार्टिकुलर तरीके का मीनिंग होता है वो करने से बचें। आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपने ज़रूर कुछ नया सीखा होगा। यदि ऐसा है तो हमारे इस वीडियो को वाइडली शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरीके का ऑथेंटिक लीगल जानकारी आपके डोरस्टेप तक हमेशा पहुंचता रहे। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।